हेलो बच्चों, नमस्कार। तो बच्चों हमने लास्ट क्लास में जीपी शुरू कर ली थी और अब हम प्रॉपर तरीके से इस जीपी को ख़त्म करने के लिए आगे बढ़ेंगे। चलिए तो मैं एक एक करके सारे क्वेश्चन कवर कर रहा हूँ। जैसे क्वेश्चन नंबर फर्स्ट कह रहा है find the twentieth and nth term of GP. हाँ जी, आपको जीपी दी गई है five by two, five by four, five by eight, ठीक है। और आपको ट्वेंटियथ टर्म और एनथ टर्म निकालना है। कोई नहीं जी, पहले फर्स्ट टर्म तो निकाल लो। फर्स्ट टर्म आपका फाइव बाई टू, फिर आर, आर क्या होता है ए टू अपॉन में ए वन, यानी five by four upon five by two. तो फाइव बाई फोर बाई रेसिप्रोकल पलट जाएगा टू बाई फाइव, फाइव से फाइव, टू से फोर कट गया two is equal to one by two. R कितना आ गया, आर आ गया वन बाई टू। नाउ अब क्या बोला उसने, ट्वेंटियथ टर्म निकालो। ट्वेंटियथ टर्म मतलब ए आर की पावर नाइनटीन, ए कितना है फाइव बाई टू, आर कितना है वन बाई टू की पावर उन्नीस, तो पाँच तो पाँच ही रहेगा, दो, एक की पावर उन्नीस एक ही रहेगा, दो की पावर उन्नीस, तो ये बन गया पाँच की पावर दो, पाँच बटे में दो की पावर बीस। ठीक है जी। चलो अगला क्या है, एनथ टर्म निकालो। एनथ टर्म, एनथ टर्म क्या है, ए आर की पावर एन माइनस वन, ए है पाँच बटा दो, आर है एक बटा दो एन माइनस वन, तो पाँच बटा दो, वन की पावर कुछ भी रहेगा वही दो की पावर एन माइनस वन, तो पाँच, इसकी पावर कुछ नहीं तो वन, बेस में पावर ऐड हो जाएगी टू की पावर एन। ठीक है जी। चलिए अगला है सेकंड क्वेश्चन नंबर सेकंड, आपसे कहा है fifth eighth eleven term of GP are P Q and S, so that Q square is equal to P S. बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। चलो भाई क्या बोला उसने बच्चों, fifth term, sorry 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 तो सेकंड नहीं है, चलो ये भी आसान है, दो नंबर में ऐसा आ सकता है। Find the twelfth term of GP whose eight term 192 and common ratio is 2। Let the first term, क्योंकि बच्चों हमें फर्स्ट टर्म तो दिया ही नहीं है। Let the first term is A and the common ratio, common ratio R कितना दिया हुआ आपको पहले से ही दो। नाउ आपको कह रहा है eighth term, eighth term of GP 192, यानी कि ए आर की पावर सेवन 192, ए आर की पावर सेवन मतलब टू की पावर सेवन 192, ए 128 192। इधर मल्टीप्लाई कर रहा है बच्चों टू की पावर सेवन, ये 128 होता है, इधर मल्टीप्लाई कर रहा है, इधर आके डिवाइड, कैंसिल करना बच्चों जरा, दो से कैंसिल होएगा नाइन टाइम्स में, सिक्स टाइम से, सिक्स टाइम है फोर टाइम में, और कैंसिल करो फोर से हो जाएगा, टू टाइम में, फोर टाइम में, वन टाइम में, सिक्स टाइम में। ठीक है, उसके बाद फिर चार सौ जाएगा, चार छः चौबीस, चार चौक सोलह, तीन दो सौ जाएगा तीन बारी में, दो बारी में। तो ए की वैल्यू आ गई थ्री बाई टू, ए की वैल्यू कितनी आ गई? थ्री बाई टू, ठीक है, थ्री बाई टू। अब क्या निकालना है? Find the twelfth term now, twelfth term, हाँ जी ट्वेल्थ टर्म क्या है? ए ट्वेल्व मतलब ए आर की पावर इलेवन, ए की थ्री बाई टू, इलेवन की टू की पावर इलेवन, तो बस थ्री बाई टू, टू की पावर इलेवन कट गया टेन, तो थ्री इंटू में टू की पावर टेन कितना होता है? एक हज़ार चौबीस, मल्टीप्लाई कर दो, चार तिया बारह, एक, तीन दूनी छः और एक सात, जीरो तीन, तीन हजार बहत्तर। करो बच्चों, चलिए नोट कर लिया। अगला क्वेश्चन, चलो बच्चों देखेंगे जरा क्वेश्चन नंबर थ्री, बहुत प्यारा क्वेश्चन है, लाइन से कराऊँगा, सारे क्वेश्चन कराऊँगा, ठीक है। Fifth eighth eleven term of GP, बस वही है। Let the first term, let the first term of GP क्या माना? A, and the common, and the common ratio of GP कितना माना भाई? आर, ठीक है। अब क्या है, चलिए नाउ अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन कह रहा fifth term is equal to किसके बराबर है? पी के, ठीक है। तो फिफ्थ टर्म क्या होगा? ए आर की power four P, equation first. फिर कह रहा है एट्थ टर्म, एट्थ टर्म क्या है? क्यू, यानी ए आर की power seven Q, equation number second. अगला क्या है? इलेवेंथ टर्म एस, यानी ए आर की पावर, ठीक है। तो कह रहा है प्रूव करो Q square is equal to P S, Q square is equal to P S, ये हमें प्रूव करना है, ठीक है जी, प्रूव कर देंगे, ठीक है। नाउ We have to prove that क्या है, Q square is equal to P S. ठीक है बच्चों, चलो आप ये ले लो left hand right hand side, मतलब पी एस ले लो। अब बताओ पी कितना आपके पास, ए की पावर फोर, एस कितना आपके पास, ए की पावर टेन। आपको किसके बराबर प्रूव करना है, क्यू स्क्वायर, और क्यू स्क्वायर क्या है, ए आर की पावर सेवन, उसका होल स्क्वायर आना चाहिए। ठीक है जी, ए को ए से मल्टीप्लाई ए स्क्वायर, आर को आर से मल्टीप्लाई, तो बेस से में पावर ऐड हो जाती है, तो आर क्या हो जाएगा दस और ए चौदह। हाँ भाई, क्या मैं इस चौदह को आर की पावर सेवन का स्क्वायर लिख सकता हूँ? जी बिल्कुल। इन दोनों का स्क्वायर कॉमन ले लो, अंदर क्या बचेगा, ए आर की पावर सेवन और इसका पूरा स्क्वायर कॉमन, पी एस। हाँ जी बच्चों, तो जल्दी बता दो जरा, पी एस बराबर, हाँ जी, ए आर की पावर सात किसके बराबर है, क्यू, तो क्या आ गया ये क्यू का स्क्वायर, हेंस प्रूव्ड। ऐसे करना है, ठीक है। चलो क्वेश्चन नंबर आता है फोर्थ। क्या बोल रहा है आपसे कि the fourth term of GP is square of its second term and first term is minus three, determined its seven term. ठीक है जी, फिर से भाई let the first term of GP कितना है A, and the common common ratio of GP R. Now, ठीक है भाई, नाउ अब क्या है भाई, अब है, अब है कह रहा है कि fourth term of GP is square of its second term, first term is, अरे sorry sorry sorry, first term है आपका minus two, first term minus three, first term आपको पहले से ही दे रखा बच्चों माइनस थ्री, और इसको लेट करना है, let the common ratio is R. ठीक है, अब कह रहा है fourth term is now according to question, fourth term, fourth term of GP is equal to square of second term, second term के स्क्वायर के बराबर है। तो फोर्थ टर्म मतलब ए आर की क्यूब, ये ए आर का स्क्वायर, ठीक है, तो ए आर की क्यूब स्क्वायर और ये स्क्वायर, तो भाई क्या होगा, आर स्क्वायर से एक आर कटा, एक ए से एक ए कटा, आर बराबर ए, ए कितना है बताओ जल्दी, ए है माइनस थ्री, तो आर की वैल्यू भी कितनी आ गई माइनस थ्री। अब क्या बोला उसने कि determine the seven term, now seventh term, बच्चों सेवंथ टर्म क्या होगा, ए आर की power seven minus three minus three, तो बेस माइनस थ्री की पावर एट करो, देखो कितना आसान है।
चलिए बच्चों अगला करते हैं। अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर फाइव। फिफ्थ है, कह रहे बच्चों फर्स्ट कर रहा हूं मैं, मैं ना क्या करा रहा हूं, मैं सेकंड पार्ट करा रहा हूं, बी पार्ट करा रहा हूं बस, बाकी दोनों खुद करना। कह रहा भाई root three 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 root three is seven two nine. कह रहा बच्चों ये जो सीक्वेंस है ना, पहले पता करो कि भाई जीपी है कि नहीं है। अगर ये जीपी है तो बताओ कि सेवन टू नाइन कौन से नंबर के टर्म पर आएगा। ठीक है जी, पता कर लेते हैं। पहले तो फर्स्ट टर्म देखो कितना आ गया, रूट थ्री। फिर रेशो निकालो, ए टू अपॉन में ए वन, थ्री अपॉन में रूट थ्री। बच्चों क्या मैं थ्री को root three into root three लिख सकता हूं? बिल्कुल, रूट थ्री से रूट थ्री कट गया, बचा रूट थ्री, तो यानी आर भी आ गया आपका रूट थ्री। ठीक है, और ये आ गया आपका last term now A N seven two nine. चलो ए वन ए एन होता क्या है, ए आर की पावर एन माइनस वन, यही होता है ना। ए कितना है रूट थ्री, आर कितना है root three, N minus one, बे हाँ जी, बेस सेम में पावर ऐड हो जाएगी, root three n minus one plus one seven two nine, तो क्या बच गया, रूट थ्री वन सेवन कट गया, एन सेवन टू नाइन। हाँ, अब ये रूट क्या होता है बच्चों, रूट का मतलब होता है पावर वन बाय टू, तो एन बाय टू बन जाएगा। अब सेवन टू नाइन है, सेवन टू नाइन जो होता है वो ट्वेंटी सेवन का स्क्वायर होता है, ध्यान से देखना, ट्वेंटी सेवन का स्क्वायर होता है, और ट्वेंटी सेवन जो होता है वो थ्री का क्यूब होता है, ठीक है। अब ये स्क्वायर उधर ले जाओ, थ्री टू जा सिक्स। हाँ भाई, बेस सेम हो गए, बीच में इक्वल, जब बेस सेम हो जाते हैं और बीच में इक्वल हो तो पावर भी सेम हो जाती है, एन बाई टू सिक्स, टू यहाँ डिवाइड कर रहा हूँ, वहां जाके मल्टीप्लाई करेगा, सिक्स टू जा ट्वेल्व, तो बच्चों एन की वैल्यू कितनी आ गई, ट्वेल्व, यानी ट्वेल्थ टर्म पर वैल्यू सेवन टू नाइन होगी। कितनी होगी, सेवन टू नाइन होगी, ठीक है। सिक्स्थ मैंने करा दिया था, सेवंथ एट्थ नाइन्थ टेंथ में मैं नाइन्थ करा रहा हूं आपको, ठीक है, नाइन्थ करा रहा हूं मैं आपको। नाइन्थ में बोला है one comma minus a comma a square comma minus a cube, कह रहा है सम निकालो एन टर्म्स तक, सम निकालो एन टर्म्स तक, ठीक है। हाँ जी, चलिए तो एन टर्म का सम निकालना है, ठीक है जी, एन टर्म का सम निकालेंगे, लेकिन हमारे पास सम का दो फॉर्मूला है, एक जब वैल्यू वन से बड़ी हो, एक जब वैल्यू एन से क्या ओ वन से क्या हो छोटी। चलो पता लगाते हैं। पहले तो फर्स्ट टर्म देखो, first term it means a, वो कितना वन। अब आएगा common ratio, common ratio r, a two upon a one minus a upon one, तो माइनस ए आ गया, आर आ गया। भाई अगर माइनस में आ रही है डिजिट तो इसका मतलब क्या है, वो नेगेटिव नंबर होगा, ऑब्वियस सी बात है, क्योंकि नेगेटिव है तो भाई वन से छोटा ही होगा। So the sum of n terms, sum of n terms, हाँ भाई सम ऑफ एन टर्म्स जो होगा वो क्या होगा, ए वन माइनस आर की पावर एन अपॉन में वन माइनस आर। क्यों वन माइनस, क्योंकि आर की वैल्यू माइनस में है तो इसका मतलब वन से छोटी है। तो ए तो अपनी जगह पे क्या है भाई वन, वन माइनस आर की पावर क्या है माइनस ए की power n upon one minus minus a, ठीक है। अब वन ये बन जाएगा वन माइनस, हाँ भाई वन माइनस ए एन, और ये हो जाएगा वन माइनस माइनस प्लस, तो आंसर ये है, ठीक है। अब इसको मैं माइनस प्लस कुछ नहीं लिख सकता, क्यों नहीं लिख सकता, अब ये देखना पड़ेगा एन है कौन, अगर एन इवन नंबर है तो प्लस में हो जाएगा और एन ऑड नंबर है तो माइनस में ही रहेगा, ठीक है। ठीक है बच्चों, बाकी क्वेश्चन आप ट्राई करना, ये नोट करो, फिर क्वेश्चन नंबर बारह कराता हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
चलिए आगे देखेंगे। क्वेश्चन नंबर 12 बहुत इंपॉर्टेंट है, पेपर में आया हुआ है कई बार। चलिए, the sum of first three term of GP is 39 by 10 and their product is 1, find the common ratio. चलो भाई, एंड द टर्म्स, बहुत सिंपल है। देखो क्या बोला उसने, find, uh, the sum of first three term of GP. बच्चों याद रखना, सॉरी, जब भी किसी तीन टर्म के, यानी जब भी किसी जीपी के तीन टर्म का सम दिया हो तो हमेशा इसी मेथड से कराना जो, अ, करना है जो इस मेथड से मैं अभी कराने वाला हूं। क्या समझाया मैंने कि जब भी तीन टर्म का सम दिया हो एपी में चाहे जीपी में, तो आपको करना क्या है, पहले देखो जीपी का समझ लो। पहले तो भाई let the first term, first term of GP तो क्या है A, and the common ratio, ratio of GP तो क्या मानोगे आर। नाउ अब क्या करोगे बच्चों, अब क्या करोगे, अब जैसा उसने बोला वैसा करो। Now according to question the sum of first three terms of GP is this. बच्चों आपको फर्स्ट थ्री टर्म्स कुछ नहीं पता, बस इतना पता है इसका सम कितना है। तो जब नहीं पता है ना तो हमेशा लेट ऐसे करेंगे, ए अपॉन में आर, ठीक है, let the GP is, GP let करेंगे, तीन टर्म का जब भी दिया होगा, तीन कितने टर्म का, तीन टर्म का, सिर्फ इसी तीन टर्म के सम वाले में ही ये लॉजिक लगेगा, ध्यान रखना बच्चों। A upon R, A, A R, जब सिर्फ तीन टर्म का हो दिया हो। अब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन कर रहे हैं तो sum of GP, sum of GP आपको दिया हुआ थर्टी नाइन बाय टेन, यानी कि ए बटा R plus A plus A R बराबर थर्टी नाइन अपॉन में हंड्रेड, ठीक है, sorry ten, equation first. Now the product of, the product of GP is equal to कितना है, वन के बराबर है। प्रोडक्ट ऑफ जीपी कितना है, वन, यानी कि ए अपॉन में आर मल्टीप्लाई में ए मल्टीप्लाई में ए आर वन। तो भैया क्या हुआ, आर से आर कट गया, A into A into A, A का क्यूब तो वन का क्यूब, बेस सेम है तो पावर सेम है, यानी कि पावर सेम है तो बेस सेम, तो यानी क्या हो गया भाई, ए की वैल्यू कितनी आ गई वन। अब पुट कर दो one, put A in equation first. हाँ भाई, ए बटे में R plus A plus A R is equal to thirty nine by ten. तो ये हो गया एक बटा आर, ये हो गया वन, ये हो गया R, thirty nine by ten plus का वन वहां जाके माइनस हो गया, वन अपॉन में R plus R, thirty nine upon में टेन माइनस वन। सॉल्व करो, वन प्लस में R square upon R, twenty nine upon ten बन जाएगा ये। अब इसको सॉल्व करो, टेन प्लस में टेन आर स्क्वायर बराबर ट्वेंटी नाइन आर, उठा के इधर ले आओ, ten R square minus twenty nine R plus ten बराबर जीरो। भाई टेन की मल्टीप्लाई टेन से हंड्रेड होगा और हंड्रेड होता पच्चीस चौके सौ, तो यानी कि फैक्टर भी बन गया बच्चों, twenty five R minus four R, ठीक है। दोनों में कॉमन क्या आ रहा है, फाइव आर, टेन में से फाइव निकालेंगे टू आर बचेगा, ये फाइव निकाला फाइव आर बच गया, माइनस का टू कॉमन लेंगे तो two R minus five, sorry R नहीं आएगा, बराबर जीरो। तो क्या बच गया, टू आर माइनस फाइव और बच गया फाइव आर माइनस टू बराबर जीरो। तो टू आर माइनस फाइव को जीरो के बराबर, फाइव आर माइनस टू को जीरो बराबर। एक बार आर की वैल्यू आएगी फाइव बाय टू और एक बार आर की वैल्यू आएगी टू बाय फाइव, दो बार आ गई भाई वैल्यू, आर आ गया। अब कह रहा टर्म निकालो, नाउ जीपी इज ए कितना, ए की वैल्यू मान लो वन और आर की वैल्यू मान लो फाइव बाय टू, ठीक है। तो निकालो जरा जीपी। हाँ जी, ए कितना है, ए है वन, ये कितना है आर फाइव बाय टू, ए कितना है वन, ए कितना है वन और आर कितना है फाइव, फाइव बाय टू। तो ये हो जाएगा two by five one five by two. पहली जीपी आ गई। दूसरी जीपी, जीपी इज क्या, अब जब ए की वैल्यू कितनी हो जाएगी अब की बार दो बटा पाँच, सॉरी ए की वैल्यू तो वही रहेगी ना वन, और आर की वैल्यू हो जाएगी दो बटा पाँच। तो जीपी क्या हो जाएगी, जीपी हो जाएगी ए बटे में R, R sorry A, A R, A है वन, दो बटा पाँच, वन वन दो बटा पाँच, तो ये पलट के पाँच बटा दो वन दो बटा पाँच। चलो ठीक है, करो इसे जल्दी करो, फटाफट खत्म करो इसे। इसी टाइप का एक एग्जाम्पल भी है, वो भी आपको करना है घर से, ठीक है। एक क्वेश्चन और करा देता हूँ फिर खत्म कहानी। फिफ्टींथ क्वेश्चन आप कर सकते हैं, थर्टींथ क्वेश्चन आप कर सकते हैं, नहीं थर्टींथ भी मैं ही कराता हूँ। चलो फिफ्टीन आप कर सकते हैं, फोर्टीन मत करना।
चलो ठीक है बच्चों, ये मिटा देता हूं। चलिए आज का लास्ट क्वेश्चन, ठीक है। हम्म क्वेश्चन नंबर थर्टीन कह रहा भैया आपको एक जीपी दी गई है, थ्री, थ्री की स्क्वायर, थ्री की क्यूब। कह रहा है बताओ इसको अगर हम सम करने लगे तो वन ट्वेंटी कितने पे आएगा, सम करने लगे तो कितना वन ट्वेंटी कितने पे आएगा। ठीक है जी, पहले तो फर्स्ट टर्म कितना तीन, कॉमन रेशो भी निकाल लो लगे हाथ, A two upon A one, three का स्क्वायर अपॉन थ्री, एक थ्री से एक थ्री कट गया, आर आ गया थ्री। हाँ भाई ग्रेटर देन वन आया ना सम ऑफ जीपी, अगर ग्रेटर देन वन आया है तो सम ऑफ जीपी होगा आपका ए आर की power N minus one R minus one. क्यों आर माइनस वन, क्योंकि आर की वैल्यू वन से बड़ी है। तो ए कितना है थ्री, थ्री की power N minus one upon में थ्री माइनस वन, लेकिन सम कितना आना चाहिए वन ट्वेंटी। तो भाई वन ट्वेंटी को थ्री से काटोगे फोर्टी आ जाएगा। तो ये थ्री की power N minus one, three में से वन गया टू, टू यहाँ मल्टीप्लाई कर रहा है, सॉरी डिवाइड कर रहा हूँ, वहां जाके मल्टीप्लाई, फोर्टी टू जा एट्टी, थ्री की power N minus one, minus one इधर आके क्या हो जाएगा प्लस वन, थ्री की पावर एन, और ये कितना हो जाएगा एट्टी वन, थ्री की पावर एन, एट्टी वन, ये कितना हो गया भाई एट्टी वन हो जाएगा थ्री की पावर फोर। और भाई जब बेस सेम तो पावर भी सेम, एन की वैल्यू फोर, ये आएगा आंसर। ठीक है, चलिए तो आज की क्लास यहीं खत्म करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। नेक्स्ट क्लास में इसके आगे के क्वेश्चंस करेंगे। ठीक है, चलिए बाय।